और सीखोगे क्या BIOS Editing? BIOS Editing और सीखना है, पके नहीं हो?
तीन पैड बचा है।
अच्छा, थिंकपैड बचा हुआ है। किसको किसको पता था कि आज थिंकपैड बताऊंगा? अच्छा, पता था थिंकपैड बताऊंगा। मैंने सोचा कि अगर आ गए सारे तब तो थिंकपैड का बता दूंगा, नहीं आए तो फिर नहीं बताऊंगा। तो मैंने कल ऐसा तो बोला नहीं था कि मैं थिंकपैड बताऊंगा ही। थिंकपैड मैं बताता हूं बैच को देख के, अगर कोई सोता हुआ बैच है तो उसमें नहीं बताता, और कोई लगता है कि हाँ भाई जागरूक है बंदा, दो चार बंदे भी जागरूक है बैच में, तो मैं थिंकपैड बता देता हूँ। समझ गए ना? क्योंकि थिंकपैड खुद मुझे सीखने में दो तीन साल लग गए। मतलब सब बायोस बना लेता था, थिंकपैड का बायोस मेरे से बनता ही नहीं था। मतलब सारे बायोस बनाने में मैं एक्सपर्ट हो गया, लेकिन थिंकपैड में एक्सपर्ट नहीं हो पाया। फिर मेहनत करते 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 थिंकपैड बायोस को मैंने क्रैक कर लिया कि कैसे बनेगा। समझ गए ना? आइडिया पैड तो देखा आपने, बहुत ईजी है, दो मिनट में आइडिया पैड बन के आ जाता है। लेकिन थिंकपैड बड़ा मुश्किल होता है। मुश्किल क्यों होता है? तो आपको क्या होता है ना, क्रैक करना पड़ता है। आखिरकार क्या ऐसा उसमें दिया है जिसके ऊपर मैं काम करूं तो मेरा बायोस बन जाए। ठीक है ना? तो कितने दिन की बायोस की क्लास हो गई हमारी? सत्रह तारीख से स्टार्ट हुआ था ना, आज तीस तारीख है। सत्रह सत्रह को बैच स्टार्ट हुआ ना, आज तीस तारीख है। करीब करीब आज मतलब कुल मिला के देखा जाए तो चौदह दिन, आज चौदहवां दिन है आज हमारा, है ना। पंद्रह दिन बोल के मैं चलता हूं कि पंद्रह दिन मतलब सैटरडे संडे मिला के पंद्रह दिन का क्लास होता है। तो कुल मिला के चलो आज चौदहवें दिन पे हम अपनी क्लास को खत्म करेंगे। ठीक है ना? थिंकपैड के साथ BIOS Editing को हम विराम देंगे। तो चौदह दिन की क्लास में आपको कम से कम सत्तर दिन की प्रैक्टिस चाहिए। चौदह दिन की क्लास है, इस क्लास के अलावा सत्तर दिन की प्रैक्टिस करो तो जितना मैंने बताया उतना आपने कर लिया। अब ये सत्तर दिन आज से ले लो सत्तर दिन, या एक साल में निकाल लो सत्तर दिन, या दो साल में निकले सत्तर दिन, या पांच साल में निकले सत्तर दिन, वो आपके ऊपर है, वो आपके ऊपर है। समझ गया ना? सत्तर दिन तो चाहिए प्रैक्टिस के लिए, चौदह दिन की क्लास का सत्तर दिन का प्रैक्टिस चाहिए। क्योंकि अभी क्या होगा ना कि मान लीजिए मैंने आपको बताया, आपने प्रैक्टिस में कर लिया, एक महीने तक नहीं करोगे ना आप भूल जाओगे, एक महीने तक नहीं करोगे आप भूल जाओगे। मैं खुद भूल जाता हूं। कोई ऐसी BIOS Editing होती है कि मैंने कभी सक्सेस किया, दो महीने बाद फिर मैं करने जाता हूं तो मेरे को याद ही नहीं आता भाई क्या किया था। तो मैं क्या करता हूं, कई बार अपना ही वीडियो खुद देख लेता हूं कि मैंने क्या किया था। अपना वीडियो मैं खुद देख लेता हूं। अगर मैंने वीडियो रिकॉर्ड करके रख लिया है उस चीज का, तो मैं अपना वीडियो खुद देख लेता हूं कि मैंने क्या किया था, या फिर मैं नोट्स बना के रखता हूं कि हाँ यहाँ पर ये मैंने किया था तो मेरा ये सॉल्व हो गया था। अच्छा, ये बताइए कि बायोस एडिटिंग में ऐसा कुछ है जो लग रहा है छूट रहा हो? हमने क्लीन एमी सारा कर लिया, वर्जन 16 तक हमने कर ही लिया है क्लीन एमी का, ठीक है। और HP का हमने सारा देख लिया, Dell भी हमारा कंप्लीट है, Asus भी कंप्लीट कर लिया हमने, थिंकपैड रह गया वो आज सीखेंगे। लगभग क्या होता है ना, इतना भी आपने सीख लिया तो ट्रैक पे आ जाओगे। अंत नहीं है, मैं एंड कभी नहीं देता, मैं शुरुआत देता हूं। मैंने आपको शुरुआत दे दी, जितना आपको इस लाइन में बायोस के लिए जानना चाहिए उतना मैंने बता दिया। आप बोलोगे मैंने बहुत ज्यादा बताया, तो बहुत ज्यादा भी नहीं बताया। इनफैक्ट इससे ज्यादा होता नहीं है, ये ध्यान रखना, इससे ज्यादा नहीं होता, इससे ज्यादा केवल कलाकारी होती है। इससे ज्यादा आगे क्या होती है, कलाकारी होती है। भैया बैठने के लायक आपको चेयर बनाना था, आपने चेयर बना दिया। अब उस चेयर के ऊपर और ज्यादा काम करेंगे, और ज्यादा गद्दा वद्दा ये वो फिनिशिंग विनिशिंग करेंगे, टाइम लगेगा, वो चीज एक्स्ट्रा हो जाता है। काम के लायक क्या चाहिए था, चेयर चाहिए था ना, तो वो हमने बना लिया है। अब उसके ऊपर आप जितना प्रैक्टिस करोगे उतना आपकी फिनिशिंग आएगी, फिनिशिंग आएगी तो आप आगे बढ़ोगे। अच्छा, हमारी जो क्लास थी, जो भी एडवांस टॉपिक थे वो भी हमने कवर किए। एडवांस टॉपिक मतलब जो कि बायोस एडिटिंग जानते हुए भी बंदे नहीं कर पाते। बायोस एडिटिंग तो जानते हैं, बेसिक स्ट्रक्चर बायोस एडिटिंग का हर किसी को पता है, लेकिन वो नहीं कर पाते। जैसे कि मैंने आपको बताया सर्विस टैग एरर, कि Dell में सर्विस टैग आपका सेव नहीं हो रहा है, किस तरह आप उसको सॉल्व करोगे। क्लीन एमी के एरर आपको बताएं कि आपको क्लीन एमी करने तो आता है लेकिन फाइल डिकॉम्प नहीं हो रहा है, तो आप उसको कैसे सॉल्व करोगे, है ना। जैसे आइडिया पैड में हमने देखा कि आइडिया पैड में हमने क्या किया था, डीएमआई टूल्स लेकर के हमने उसको डिक्रिप्ट किया। या फिर HP में आपने देखा बहुत सारे बायोस ऐसे थे जो आपको एक्सट्रैक्ट नहीं हो पा रहे थे, तो हमने वहां पर एमआईयूसीपी का यूज कर करके देखा। तो ये सब चीजें एडवांस चीजें हैं, समझ गए ना। और बाकी डीएमआई इंफॉर्मेशन कैसे इधर से उधर करना वो आपको बता दिया, जितना बताया उतना करने की जरूरत नहीं पड़ती, उससे पहले ही केस सॉल्व हो जाता है। जितना मैंने आपको बताया उतना भी करने की जरूरत नहीं है, मोस्टली प्रॉब्लम आपकी विंडोज मोड पे ही सॉल्व हो जाएगी। तो जितना आपको बता दिया, अब इसके आगे यूट्यूब पे भतेरे वीडियो पड़े हुए हैं, अलग अलग बायोस से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोज पड़े हैं, आप देखो और ज्यादा अपने आप में निखार लाओ, आपको बायोस एडिटिंग का सारा पता चल जाएगा। अकेले बायोस एडिटिंग पता है तो आपको जॉब मिलने में भी दिक्कत नहीं आती, जॉब आसानी से मिल जाती है बायोस एडिटिंग को लेकर के। मैंने देखा है कि जॉब में ट्रेंड ही यही है कि बंदा ऐसे ही बोलता है कि उसको भेजना जिसको बायोस एडिट करना आता हो। मेरे पास जॉब्स आती है तो जॉब में मैंने पूछ लेता हूँ, भाई कुछ ऐसा बता दो जो बंदे में आपको चाहिए, तो बोला ऐसा बंदा भेजना जिसको बायोस एडिट करना आता हो।
बाकी काम के लिए मेरे पास बंदे हैं, लेकिन मेरे बंदे बायोस का काम नहीं कर पाते, है ना। तो बायोस में आपको पासवर्ड अनलॉकिंग भी बता दिया मैंने, जी टेन तक का पास, जी एट तक का बताया ना, जी नाइन जी टेन नहीं बताया, वो भी अभी बता दूंगा। थिंकपैड के बाद मैं आपको जी नाइन जी टेन का भी पासवर्ड अनलॉक करना बता दूंगा। और एक चीज है, हमने जो भी काम किया है इसमें कोई भी पेड टूल का यूज नहीं किया। इसमें हमने क्या किया, ओपन सोर्स टूल, क्या बोलते हैं उसको, open source tool. Open source tool मतलब ना मेरा है ना तेरा है, ये सबका है, सबके लिए है, है ना। तो उन टूल का यूज किया जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट आपको गूगल पे आप सर्च करोगे तो मिल जाएगा। हमने किसी भी पेड टूल का यूज नहीं किया, जितने भी हमने काम किए सारे के सारे ओपन सोर्स टूल से काम किए हैं, और वो टूल मैंने आपको बखूबी दे भी दिया है। तो जी नाइन जी टेन का अनलॉकिंग वो भी बता दूंगा। अच्छा, मार्केट में ट्रेंड भी है एक, मैंने क्या बोला, टूल का भी ट्रेंड है कि टूल भी चल रहा है, है ना। तो टूल वाला मैंने आपको किस्सा कल ही बता दिया था। टूल वार में मत पड़ना, आप सीधा सीधा अपने काम में लगना केवल, कि आपको जो मैंने मैनुअल मेथड बताया मैनुअल मेथड से जाओ। उसके आगे अगर टूल चाहिए खुद टूल बना लो, किसी और टूल का क्यों, किसी और का टूल परचेज नहीं करना है। किसी और का टूल परचेज करोगे तो क्या होगा, वही दो हजार, चार हजार, पांच हजार, दस हजार रुपए करके आपको मंथली देना पड़ेगा। मैं कह रहा हूं खुद का टूल बना लो। खुद का टूल बनाने के लिए क्या करना है, थोड़ा सा पाइथन सीख लो। मैं आपको बता देता हूं पाइथन कौन सिखाता है, मैं उस बंदे का भी कांटेक्ट दे देता हूं, है ना। ज्यादा नहीं लेगा, हजार, दो हजार, तीन हजार रुपए लेगा, आपको पाइथन भी सिखा देगा। पाइथन सिखा देगा तो उसके बाद क्या होता है, जितने ओपन सोर्स टूल है ना उसको आप अपने नाम से चेंज कर सकते हो, अपने नाम से कर लो। जो भी आपको स्क्रिप्ट मैंने बताए, जो हमने BIOS Editing में स्क्रिप्ट नोट किया ना कि ये ब्लॉक यहां से यहां डिलीट करना है, यहां से यहां एफएफ करना है, वो सब चीजें पाइथन में आप कोडिंग करके डालो, आप टूल बना लोगे। देखो मुझे टूल बनाना नहीं है, मुझे टूल बनाना नहीं है, क्योंकि मैंने बता दिया टूल दो ही मकसद से बनना है। टूल बना के मेरे को या तो बेचना है या फिर मेरे को सेवा करना है। तो सेवा तो वो करेगा जिसका पेट भरा हुआ है भाई, जिसको रोजी रोटी कमानी है वो कहां से सेवा करने वाला, एक बात बताओ, है ना। तो सेवा करने का तो कोई वो है ही नहीं। सेवा करते हैं अलग तरीके से करते हैं, बहुत करते हैं, मुझसे ज्यादा सेवा तो शायद ही किसी ने करी होगी अगर सेवा करने की बात आई आए तो, ठीक है ना। अब दूसरी बात है कि मुझे टूल बना के बेचना है, तो मैंने बता दिया कस्टमर कहां से लाएगा बंदा, बंदा कस्टमर कहां से लाओगे? तुम आओगे टूल बेचने के लिए, मैं वहां पे खड़ा हो जाऊंगा कि मेरे पास ये टूल है, तो बंदा मेरे पास आएगा, आपके पास नहीं आएगा। तो गेम स्टार्ट हो गया यहाँ पे।
तो टूल बनाने के पीछे मत जाओ। हाँ, अपने इंटरनल नॉलेज के लिए आपको अगर टूल बनाना सीखना है तो सीख सकते हो, अपने मकसद के लिए, अपने काम के लिए आप यूज करो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप अगर ये ट्रेंड सोच के सोचोगे कि मैं टूल बनाता हूं और मार्केट में बेचता हूं, तो ये सबसे बेवकूफाना बात होगी। आप मार्केट में बेच नहीं पाओगे टूल। कारण क्या होता है ना, इस मार्केट में इतना कंपटीशन है ना, मैंने बोला ना सेवा का भी कीड़ा लग जाता है लोगों को। सेवा का कीड़ा नहीं, उसको बोलते थे आइडेंटिटी का कीड़ा। आइडेंटिटी का कीड़ा का मतलब मुझे पूरे इंडिया में सब जाने, वो कीड़ा लगता है किसी किसी को। तो वो कीड़ा जब लगता है तो करता क्या है ना, वो बंदा किसी पार्टिकुलर पॉइंट्स का वीडियो बना लेगा, वीडियो बना के यूट्यूब पे डाल देगा, कीड़ा है और क्या है, ठीक है ना। मैं मान लो ट्रेनर हूं, मैं वीडियो डाल रहा हूं तो समझ में आ रही है बात कि भाई मुझे अपना प्रमोशन करना है ताकि बंदे मेरे पास आए, एक बात बता रहा हूं। अब आप ट्रेनर नहीं हो, आपने वीडियो बना के यूट्यूब पे डाल दिया तो इसका मतलब क्या हुआ, कीड़ा ही तो हुआ ना, आपको अपनी आइडेंटिटी का कीड़ा लगा है। एक तो ये चीज आ जाती है। तो उसमें क्या होता है ना कि मैं अगर वीडियो डाल रहा हूं तो मुझे पता है क्या पब्लिक करना है, क्या पब्लिक नहीं करना है, क्या मैं डालूं जिससे कि बाकी का नुकसान ना हो। आपको ये चीज नहीं पता है, ठीक है ना। इससे क्या हो जाता है कि और भी लाइन गंदा होता चला जाता है, इससे लाइन क्या होता है और भी गंदा चला होता चला जाता है, नंबर वन है ना। नंबर टू क्या हो जाता है कि देखो आपको, आपने क्या क्या टूल भी बना लिया, अब आपको आइडेंटिटी का कीड़ा लगा है, अब टूल क्या करोगे, किसी ग्रुप में जाके डाल दोगे, फायदा क्या होगा आपको, कौन जानेगा, जान कौन लेगा। आपने टूल बना दिया तो क्या हो जाएगा, उससे आपको क्या बेनिफिट हो जाएगा, एक बात बताओ। अगर आप फ्री का टूल्स किसी को दे रहे हो उससे आपका क्या फायदा है? अगर फायदा है तो समझ में आता है कि हाँ मैं पांच पैसे कमा रहा हूं, दस पैसे कमा रहा हूं, तो समझ में आ रहा है। फ्री का टूल बना के देने का मकसद ही नहीं समझ में आता है ना। बाद बाकी ध्यान रखना, कोई भी सेवा भाव से नहीं रहता है ना। भूखे पेट सेवा कभी नहीं होती है, सेवा कोई नहीं करता। जो आपको जानता नहीं वो कहां से आपकी सेवा करेगा, कोई नहीं करने वाला सेवा। हर किसी का मकसद होता है पैसा कमाना इस लाइन में। भाई जुड़ा ही बंदा इसलिए इस लाइन में ना कि पैसा कमाना है, कैरियर बनाना है, इसके अलावा कुछ है क्या? इतना ही सेवा भाव है तो जो कस्टमर आते हैं ना उसका फ्री में लैपटॉप ठीक करो ना, तब मान के चलेंगे कि हाँ बहुत बड़े सेवादार हो, है ना। किसी कस्टमर का करते हो क्या फ्री में ठीक? उसमें तो हम और समझते हैं कि हजार का दो हजार ले ले कस्टमर से चेप के, तो फिर बाकी सेवा भाव कहां से आ गई है, ठीक है ना। तो कोई नहीं, तो मैंने जो बताना था बता दिया, जो आपके लिए अच्छा है, जो आपके लिए भला है वो मैंने आपको बताया। नंबर टू, अभी हम थिंकपैड लेंगे, थिंकपैड करते हैं, टाइम मिला तो जी नाइन जी टेन भी ले लेंगे, ठीक है ना। तो आज के लिए इतना।